अस्सलाम स्टूडेंट्स, आज हम सॉल्व कर रहे थे पहले 7.1 तो 7.1 का जो नेक्स्ट क्वेश्चन को जो है वो सॉल्व करेंगे कि इसको हम देखते हैं कि वो कौन सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर नाइन है जी। क्वेश्चन नंबर नाइन के अंदर हम देखेंगे कि इसकी स्टेटमेंट पढ़ते हैं पहले कि स्टेटमेंट के अंदर क्या लिखा गया है कि इफ़ ओ इज़ ओरिजिन, अगर हमारे पास क्या है ओ ओरिजिन हो और ओ पी जो है वो ए बी के इक्वल हो तो फाइंड हमने करना है पॉइंट पी और ए बी जो है वो पॉइंट आपको यहाँ पर गिवन है। तो मतलब यहाँ पर कंडीशन ये बता दी है कि ओ ओरिजिन के तौर पर काम कर रहा है और पी जो है वो हमारे ओ पी जो है वो ए बी के इक्वल है और ए हमने फाइंड क्या करना है, पी पॉइंट के कोऑर्डिनेट फाइंड करने हैं कि पी पॉइंट है क्या, और ए और बी जो दो पॉइंट है ये आपको यहाँ पर गिवन है। तो सबसे पहले हमें पी फाइंड करना है, पी हमें नहीं पता, ठीक है। तो पी के लिए हम लेट करेंगे कि पी हमारे पास जो पॉइंट है वो एक्स वाई है, हमें पता नहीं है तो हमने इसको एक्स वाई के बराबर लेट कर लिया। उसके बाद इसको सॉल्व करने के लिए हम करेंगे कि ये जो पॉइंट है ओ उसने खुद बताया था कि ओरिजिन है, ओरिजिन लिख दिया, ए भी उसने खुद दिया है, बी भी दिया है, वो हमने यहाँ पर लिख दिया। उसके बाद इनके जो है वो पोजीशन Vectors लिखते हैं। देखिए मैंने कहा था कि पोजीशन वेक्टर किस तरह लिखा जाता है, ओ बी, ठीक है, और मतलब ओ बी का पोजीशन वेक्टर क्या होगा हमारे पास, आई प्लस ज़ीरो जे, इसके साथ आई लगा देंगे और इसके साथ क्या लगा देंगे ज़ीरो। और अब ए का अगर हम पोजीशन वेक्टर लिखें तो वो क्या होगा हमारे पास, minus three I plus seven J. और ये जो पोजीशन वेक्टर होते हैं ये आपको पता है कि ये हमें किसी भी हमारे पास पॉइंट की जो पोजीशन बताते हैं विद रिस्पेक्ट टू ओरिजिन। तो इसके बाद यहाँ पर हमने जो पी पॉइंट था उसका भी पोजीशन वेक्टर लिखेंगे। पी क्या है, एक्स और वाई, तो इसके साथ क्या आ जाएगा, एक्स आई और वाई जे। अब हमें देखें तो ओ पी जो है वो ए बी के इक्वल है, हमें ओ पी तो मिल गया X I plus Y J, लेकिन हमारे पास क्या नहीं है, ए बी नहीं है। तो हम पहले ए बी फाइंड करेंगे और इन दोनों को फिर बराबर रख देंगे। तो ए बी जो है वो फाइंड करने के लिए आपको पता है कि ए बी जब फाइंड करते हैं तो position vector of B minus position vector of A हम करते हैं कि O B minus O A find करना है हमने। तो ओ बी हमारे पास है, ओ ए बी है, इनके अंदर जो है वो आप वैल्यूज़ पुट कर देंगे। जब वैल्यूज़ पुट करेंगे तो हमारे पास देखें ये आ गया आई प्लस ज़ीरो जे और ओ ए की वैल्यू हमारे पास क्या आ गई, minus three I plus seven J. और ये ब्रैकेट लाजमी डालनी है, जब माइनस हो तो ब्रैकेट के अंदर लिखा जाता है, ठीक है, कि वो माइनस जो है वो इनकी साइन जो है वो चेंज कर देगा। तो नेक्स्ट के अंदर हमने जब इसको साइन चेंज किए तो साइन चेंज करने के बाद आई वाला आई के अंदर प्लस होगा, जे वाला जे के अंदर। यहाँ पर थ्री आई है, ये आई तो ये मिलकर क्या हो गया जी, फोर आई और ज़ीरो प्लस सेवन जे, तो ये हम इनको ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा, सेवन जे ही आ जाएगा। तो ये हमारे पास ए बी आ गया, ठीक है, और उसके बाद हमारे पास ओ पी ऊपर मौजूद है। कंडीशन हमारी ये है कि ओ पी ए बी के इक्वल है। तो अब इन दोनों को जो है वो हम बराबर रख देंगे। तो बराबर रखने के लिए वही किया कि मैंने O P is equal to A B लिख दिया। अब ओ पी की वैल्यू पुट कर दी, ओ पी की वैल्यू क्या है, X I plus Y J, और ए बी की वैल्यू क्या है, four I minus सेवन जे। तो अब देखें यहाँ पर कंपेयर करेंगे, कोफिशिएंट्स को कंपेयर करेंगे। कोफिशिएंट कौन सा है, मतलब ये कि आई वाला आई से कंपेयर करेंगे, जे वाला जो है वो जे से कंपेयर करेंगे। तो जब हम इसको कंपेयर करेंगे देखें तो बाय कंपेयरिंग द कंपोनेंट्स, तो यहाँ पर हमारे पास यह है कि x की जो वैल्यू है वो किसके इक्वल आ रही है, फोर के, आई को छोड़ देना है, ठीक है। और x की वैल्यू फोर के इक्वल आ रही है और y जो है वो किसके इक्वल है, माइनस सेवन के। अगर माइनस टर्म के साथ मौजूद है तो वो साथ लिखेंगे। तो यही उसने हमें फाइंड करने के लिए कहा था कि आपने क्या फाइंड करना है, पॉइंट। और पॉइंट हमने क्या फ़र्ज़ किया था, एक्स और वाई। अब इस पी की जगह पर वैल्यू पुट कर दें, एक्स की वैल्यू क्या है फोर और वाई की क्या है माइनस सेवन। तो हम लिख देंगे कि जो हमारा जो पॉइंट आया है, जो रिक्वायर्ड पॉइंट उसने फाइंड करने के लिए क्या था, वो कहा था फोर वाओ माइनस सेवन। तो कंडीशन का इस्तेमाल किया, ओ पी पहले पॉइंट फ़र्ज़ किया, ठीक है, उसके बाद ये एक्स आई वाई जे को रख लिया, इसके को हमने पोजीशन वेक्टर बना दिया। उसके बाद हमने क्या फाइंड किया है, ए बी। तो ए बी जब और ओ पी जब फाइंड कर लिया तो उन दोनों को बराबर रख के कोफिशिएंट्स को आप क्या कर देंगे, कंपेयर कर देंगे, तो आपके पास पी की जो है वो वैल्यू आ जाएगी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर देखते हैं जी। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो हमारे पास है जी क्वेश्चन नंबर यहाँ पर है मेरा ये अलेवन है। तो अब यहाँ पर A B is equal to C D लिखा गया है, फाइंड करना है आपने ए बी सी डी जो है वो उसको गिवन है और हमने फाइंड क्या करना है, ए फाइंड करना है, ए बी सी और डी, ये आपको पॉइंट्स जो हैं वो रिस्पेक्टिवली गिवन दिए हुए हैं। ए बी इज इक्वल उसने कहा कि अगर सी डी हो तो फाइंड पॉइंट क्या करना है, हमने ए फाइंड करना है, ठीक है, और बी सी डी जो है वो आपके सामने जो है वो पॉइंट गिवन है। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे कि इनके जो है वो लेट करेंगे कि जो हमने पॉइंट जिस तरह हमने पीछे फ़र्ज़ किया था इसी तरह यहाँ पर लेट करेंगे कि ए जो है वो रिक्वायर्ड पॉइंट जो है वो किसके इक्वल है, एक्स और वाई के इक्वल है, और हमें फाइंड जो करना है वो बी सी डी करना है कि बी पॉइंट कौन सा है, सी पॉइंट कौन सा है और डी पॉइंट जो है वो कौन सा है। तो इसके लिए बल्कि हमने फाइंड तो ए करना है और बी सी डी जो है वो हमें गिवन है। तो अब देखें इनके जो है वो सबसे पहले तो पोजीशन वेक्टर लिखेंगे। पहले तो मैंने ये पॉइंट नीचे लिखे, ठीक है ना, उसके बाद इनके जो है वो सभी के जो है वो पोजीशन वेक्टर लिखूंगा। सबसे पहले तो ओ ए का लिखा जाएगा। ओ ए का जो पोजीशन वेक्टर क्या है, X I plus Y J, इसके साथ आई लगेगा, इसके साथ जे लग देगा। इसी तरह आप ओ ए का ओ बी का लिख दिया, फिर हम ओ सी का लिख देंगे, फिर ओ डी का लिख देंगे। सिंपल टेक्निक है कि जो जो कोफिशिएंट हैं, जो इसके पॉइंट हैं, उनके साथ क्या लगा देंगे, आई और जे लगा देंगे और लिखेंगे ओ ए, ओ बी, ओ सी और ओ डी। ये हमारे पास कोफिशिएंट्स हैं के साथ जो है वो आई जे लगाने के बाद आपको जो है वो इनके पोजीशन वेक्टर जो है वो मिल जाएंगे। अब हम सबसे पहले क्या फाइंड करेंगे, ए बी, और फिर क्या फाइंड करेंगे, सी डी। तो सबसे पहले हम ए बी फाइंड करते हैं। तो ए बी की अभी हमने बताया था कि किस तरह होता है कि सेकंड पॉइंट का position vector minus first point का पोजीशन वेक्टर, तो O B minus O A. तो O B minus O A जब करेंगे तो इनकी जो है वो वैल्यूज़ आप पुट करें, तो ओ बी की वैल्यू पुट कर दी और यहाँ पर जो है वो ओ ए की वैल्यू पुट कर दी। अब यहाँ पर इसको मज़ीद जब सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, minus X I minus Y J. तो देखें आई ये वाली टर्म है, एक आई वाली ये टर्म है, इन दोनों में से आप आई कॉमन ले लें। जब आप आई कॉमन लेंगे तो यहाँ पर क्या बचेगा, आई कॉमन है, यहाँ से वन बच गया और यहाँ से माइनस एक्स। तो ये जे वाली जो टर्म है इनमें से भी आप जे कॉमन ले लें तो यहाँ से क्या बच गया टू और यहाँ से बच गया वाई। तो ये ए बी आपके पास आ गया। अब आपने क्या फाइंड करना है, सी डी फाइंड करना है कि सी डी की जो वैल्यू क्या है, क्योंकि A B is equal to C D है। तो सी डी जब आप फाइंड करेंगे तो सी डी किसके इक्वल होगा, O D minus O C. तो आप ओ डी भी है और ओ सी भी है आपके पास, इनकी जो है वो आप यहाँ पर वैल्यूज पुट कर दें। ओ डी की पुट कर दी और ओ सी की पुट कर दी आपने वैल्यू। तो माइनस जब इनकी अलामतें जो है वो अंदर वालों को क्या कर देगा, चेंज करेगा। जब आप चेंज करेंगे तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, four I seven J eleven J और यहाँ पर प्लस हो जाएगा और ये नेगेटिव हो जाएगा। अब इनको आई वालों को आई में जमा कर दें तो यहाँ पर देखें तो टू है और यहाँ पर फोर है तो सिक्स हो जाएगा। अलेवन में से फाइव निकलेगा तो भी सिक्स। तो इसका मतलब है जो सी डी आपके पास क्या आ गया, सिक्स आई सिक्स जे। अब आप देखें कंडीशन क्या है कि ए बी किसके इक्वल है, सी डी के इक्वल है, तो आप इन दोनों को जो है वो बराबर रख देंगे। तो जब आप इन दोनों को बराबर रखेंगे तो आपके पास इनकी वैल्यूज़ पुट कर दें। तो मैंने पहले ए बी इक्वल टू क्या लिखा, सी डी, और ए बी की ये वाली जो वैल्यू थी वो इस तरफ लिख दी और सी डी की जो वैल्यू थी वो इस तरफ लिख दी, ये जो ऊपर आई थी। अब कंपेयरिंग द कोफिशिएंट देखें आई आई के बराबर है तो यहाँ पर क्या आ गया, one minus X is equal to six. तो जे जे के बराबर है तो two minus Y is equal to ये भी क्या आएगा, सिक्स ही आ जाएगा। तो ये हमें कोफिशिएंट्स को कंपेयर करने के बाद ये दो इक्वेशनें बना दी। अब इनसे आप x की वैल्यू जब फाइंड कर लेंगे, x को एक तरफ कर लें और y बाकी जो टर्म है कांस्टेंट एक तरफ करें तो आपके पास x की जो वैल्यू आएगी वो क्या होगी, माइनस फाइव, और y की जो वैल्यू आप फाइंड करेंगे वो क्या आएगी, माइनस फोर आ जाएगी। ठीक है जी। तो ये जो है वो दो वैल्यूज़ आ गई x और y की। यही हमारा पॉइंट था। पॉइंट के अंदर हमने क्या कहा था कि हमने किसकी वैल्यू फाइंड करनी है, एक्स वाई की। तो ये हमारे पास जो है वो हमने इनकी जो है वो वैल्यू फाइंड कर दी। एक्स और वाई की जो वैल्यू आई है वो उसको आप वहाँ पर पुट कर देंगे तो आपके पास जो है वो इनकी जो है वो वैल्यूज़ आ जाएंगी। तो ये जो पॉइंट जो हमने क्वेश्चन हल किया, ये क्वेश्चन नंबर अलेवन है, ये लिखा ऊपर नाइन गया है, तो ये क्वेश्चन नंबर अलेवन है। तो पहले जो हमने नाइन हल किया था और यहाँ पर जो है वो ये अलेवन जो है वो हल किया है। तो ये जो दो पॉइंट आए हैं ये एक्स और वाई, यही असल में ए के कोऑर्डिनेट हैं। एक्स की वैल्यू क्या आ गई है माइनस फाइव और वाई की क्या है माइनस फोर। तो आप यहाँ पर इनका जो है वो पॉइंट लिख देंगे कि point A is minus five और माइनस फोर। तो ये दो पॉइंट ये क्वेश्चन है, ये स्मार्ट सिलेबस के अंदर जो थे हमने इन्हीं को हल किया और एक क्वेश्चन मज़ीद रहता है इसका, वो भी हम नेक्स्ट स्लाइड के अंदर जो है वो वीडियो के अंदर हल करेंगे और इसके बाद ये एक्सरसाइज जो है वो एंड हो जाएगी। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।